तो हमारा प्रयत्न और भगवान की कृपा। अब अगर हम बैठ गए कि भगवान ही सब कुछ कराएगा तो फिर हम साधना करेंगे ही नहीं, यानी वो साधना में ब्रेक लग जाएगी। एक बार एक व्यक्ति का बगीचा था और उसको अपने बगीचे से विशेष स्नेह था। अनेक प्रकार के फूल उगाए हुए थे, उसको बड़े पसंद थे, तो पानी आदि दिया करता था। एक दिन एक गाय अंदर घुस गई। अब गाय को फूल की वैल्यू नहीं है, गाय तमाम फूल आदि खा गई। इस व्यक्ति ने देखा, इसको इतना गुस्सा आया, उसने डंडा लिया और गाय की पिटाई शुरू कर दी। इतनी पिटाई की कि बेचारी गाय मर गई। अब गांव वासियों को पता चला, उनको बड़ा खराब लगा कि इसने गाय को मार डाला केवल इसलिए कि गाय कुछ फूल खा रही थी। तो जब वो उससे पूछते थे, वो कहता था मैंने नहीं मारा है, मेरे हाथ ने मारा है। हाथ के देवता इंद्र हैं। हमारे शरीर के विभिन्न अंगों के विभिन्न देवता अध्यक्ष होते हैं, तो हाथ के देवता इंद्र हैं। तो ये सब इंद्र का दोष है कि इंद्र के कारण ये गाय मरी। इंद्र ने सुना, इंद्र ने कहा भाई निरर्थक मुझे दोष दिया जा रहा है। तो इंद्र ब्राह्मण का रूप धारण करके आए। वो व्यक्ति पानी दे रहा था। इंद्र ने देखा, भाई साहब इतना बड़ा बगीचा, इसकी देखभाल कौन करता है? उसने कहा मैं करता हूं। देखिए अपने को कर्ता मान रहा। अच्छा तो ये जो फूल है ये किसने लगाए? <laughs> मैंने लगाए। और ये घास कौन काटता? मैं काटता हूं। फूलों को पानी कौन देता? मैं देता हूं। <clears throat> सर्वत्र अपने को कर्ता मान रहा है। तो इंद्र रूपी ब्राह्मण ने कहा ये जो गाय मरी हुई है इसको किसने मारा है?
अब वो कैसे कह दे हाथ ने मारा? सर्वत्र वो अपने को कर्ता मान रहा है और वहां पर वो कहे नहीं हाथ के देवता इंद्र का दोष है। इसी प्रकार से अभी हमारी ये अवस्था है कि हम सर्वत्र कर्तृत्वाभिमान से युक्त। जब व्यापार की बात आती है तो वहां ये नहीं कहते भगवान की जो इच्छा होगी, वहां तो एक एक पैसे के लिए परिश्रम करते। जब बेटा बेटी की बात आती है, ये नहीं कहते अरे नालायक बने अब अच्छा बने भगवान की जैसी इच्छा, वहां तो चिंतित बने रहते हैं। और साधना के लिए आप कहें नहीं मुझे नहीं करना है भगवान को कराना, ये तो दो दो फॉर्मूला हो जाएंगे। तो क्योंकि अभी कर्तृत्वाभिमान से हम युक्त हैं, साधना भी हमको करनी होगी। और अगर हम ये सोच के बैठ गए भाई वो तो भगवान कराएगा, तो फिर हम बैठे रह जाएंगे। तो ये अभ्यास करने में एक बाधा आती है जिसको कहते हैं ईश्वर तुष्टि। ऐसे ही एक दूसरी बाधा है, इसको कहते हैं भाग्य तुष्टि। भाग्य तुष्टि क्या होती है? तुष्टि माने क्या? तुष्टि माने संतुष्ट हो जाना। अगर कोई संतुष्ट होता है उसका प्रयत्न समाप्त हो जाता, संतुष्ट हो गया। तो ये ईश्वरीय क्षेत्र में संतुष्ट हो जाना ये हानिकारक है। सांसारिक क्षेत्र में संतुष्ट होना आभूषण है। ईश्वरीय क्षेत्र में कभी संतोष नहीं करना चाहिए। त्रिषु नैव च कर्तव्य स्वाध्याये जप दानयो, अपने स्वाध्याय जप दान में कभी संतोष मत करो। और संतोषस त्रिषु कर्तव्य स्वदारे भोजने धने, संसार में जो मिला उसमें संतोष कर लो। तो अब देखिए ईश्वरीय क्षेत्र में बाधा डालने वाली दूसरी तुष्टि ये है भाग्य तुष्टि। ये क्या होती है? ऐसे सोचना, अगर मेरे भाग्य में लिखा होगा कि मैं भक्ति करूं तो कर लेंगे। अजी साहब ये तो सब भाग्य से मिलता है, मनुष्य के हाथ में कुछ नहीं।
अब अगर भाग्य से होगा तो हम लोग प्रयत्न क्यों करें? फिर से हमारा प्रयत्न बंद हो जाएगा। कई लोग भाग्यवादी होते हैं, हर चीज में भाग्य को लाते हैं। हरिणापि हरेणापि ब्रह्मणापि सुरैरपि ललाट लिखिता रेखा परिमाष्टुम न शक्यते। ये श्लोक कहता है कि अरे भाई, जो आपके ललाट पर लिखा है वो ही होगा, और शंकर ब्रह्मा विष्णु भी उसको काट नहीं सकते। भाग्यवादी लोगों का श्लोक। ये श्लोक कहता है कि जो धन आपके भाग्य रूपी घड़े में लिखा है उतना ही धन आपको मिलेगा। जैसे एक घड़ा आप उसको अपने घर की मेन टैंकी में डुबो दें, कितना जल भरेगा? जितना घड़ा है। आप उसको अपने बाल्टी में डुबो दें, कितना भरेगा? जितना घड़ा है। उसको आप जाके हिंद महासागर में डुबो दें तो भी उतना ही भरेगा। इसी प्रकार से भाग्यवादी लोग कहते हैं कि जो धन आपके भाग्य रूपी घड़े में लिखा है उतना ही मिलेगा। आप लाख परिश्रम करो, सुमेरु पर्वत पर भी चले जाओ, उससे अधिक नहीं मिलेगा, और रेगिस्तान में भी रहो उससे कम नहीं मिलेगा। इसलिए परिश्रम करना व्यर्थ। आयुः कर्म च वित्तं च विद्या निधनमेव च पंचैतानपि सृज्यन्ते गर्भस्तस्यैव देहिनः। ये फिर से श्लोक कहता है कि पांच चीजें जन्म पर निश्चित हो जाती, आयु, कर्म, धन, विद्या, मृत्यु। और जो निश्चित हो गया हो के रहेगा। कह मुनीस हिमवंत सुनु, जे विधि लिखा लिलार, देव दनुज नर नाग मुनि को न मेटनिहार। ये रामायण कह रही है, अरे भाई वो भाग्य को कोई नहीं मिटा सकता। लेकिन जो लोग ऐसा बोलते हैं, मैं ऐसा नहीं बोलता हूं, भाग्यवादी लोग ऐसा बोलते हैं। तो जो भाग्यवादी लोग ऐसा बोलते हैं कि हम तो भाग्य से बंधे हुए हैं, हम कुछ नहीं कर सकते उसके बारे में, आप उनसे पूछिए, क्यों जी भाग्यवादी महोदय, ये भाग्य होता क्या है?
अरे पता नहीं वो ज्योतिषी लोग इत्यादि कुछ बताते हैं वही होता है। नहीं नहीं नहीं, पूर्व जन्म कृतं कर्म तद्दैव मिति कथ्यते। पूर्व जन्म में हमने जो कर्म किया था वो इस जन्म में हमारा भाग्य बना। ये भाग्य आसमान से नहीं टपक पड़ा, हमारे पूर्व जन्म के पुरुषार्थ का नाम इस जन्म में भाग्य पड़ गया। अब आप क्या कहना चाहते हैं भाग्यवादी महोदय, कि इस जन्म में हम भाग्य से बंधे हुए हैं और हम उसके बारे में कुछ नहीं कर सकते? जी साहब, वो तो सब भाग्य से निर्धारित होता है, कुछ नहीं कर सकते। लेकिन एक बात बताओ, नियम तो हर जन्म में एक ही है। अगर इस जन्म में हम भाग्य से बंधे हैं तो पिछले जन्म में भी हम भाग्य से बंधे रहे होंगे और उसके पिछले जन्म में भी हम भाग्य से बंधे हुए होंगे, हम कुछ नहीं कर सकते थे। अब अगर हर जन्म में भाग्य ने हमको बांधा हुआ था, हमने किस जन्म में पुरुषार्थ किया जिससे भाग्य बना? और अगर हमने किसी जन्म में पुरुषार्थ किया ही नहीं, ये भाग्य आ कहां से गया? और अगर हमने एक पूर्व जन्म में भी पुरुषार्थ किया था तो इस जन्म में भी हम पुरुषार्थ कर सकते हैं। इसलिए कहा गया, दैव दैव आलसी पुकारा। जिसको कुछ करना धरना नहीं होता वो भाग्य भाग्य का नारा लगाता है। फिर वो बेचारा अपना सर्वनाश कर लेता है। कुछ गड़बड़ हुई, भाग्य के कारण हुई होगी, नहीं मेरे कारण हुई, नहीं भाग्य के कारण हुई होगी, नहीं मेरे कारण हुई। चलो अब ये ज्योतिषी जी के पास चलो। अब ज्योतिषी जी ने क्या बोला, अरे तुम्हारा तो शनि खराब हो गया है, तुम ये जप करो, ये पत्थर पहनो। अब ये चक्कर में पड़ गए और तुम्हारे हाथ में जो पुरुषार्थ था उसको छोड़ दिए। मानव शरीर ही तो पुरुषार्थ युक्त है चौरासी लाख में। इस मानव शरीर में हम पुरुषार्थ करने के बजाय ये चक्करों में पड़े, इससे बड़ा सर्वनाश क्या होगा। उद्योग योगिनं पुरुषसिंहमुपैति लक्ष्मीर्दैवेन देयमिति का पुरुषा वदन्ति। दैवं निहत्य कुरु पौरुषमात्मशक्त्या यत्ने कृते यदि न सिद्ध्यति कोत्र दोषः। सूक्ति सुधाकर में कहा गया, भाई अगर भाग्य भाग्य का नारा लगाओगे, ये मानव जीवन में जो तुमको अपॉर्चुनिटी मिली थी कर्म करने का अधिकार, उससे हाथ धो बैठोगे। तो हमको ये जो भाग्य का नारा लगाना है ना, तो इस प्रकार से लगाना है कि हम स्वयं अपने भाग्य के निर्माता हैं, हम स्वयं उसको बनाते हैं। भगवान ने तो यहां तक छूट दे दी, अगर जीव तुम चाहो निष्काम प्रेम करो, मैं भगवान तुम्हारा दास बनने को तैयार हूं। बताइए, मनुष्य अगर चाहे भगवान को दास बना सकता है तो कौन सा भाग्य है जो वो नहीं बना सकता?